हेलो फ्रेंड्स, हर हर महादेव। दोस्तों, अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तेईस से शुरू हुई पिप्पलाद शिव महापुराण कथा तीसरे दिन की कथा आज पूर्ण हो चुकी है। गुरुजी के द्वारा यह कथा इंदौर से लगभग उनतीस किलोमीटर दूर बेटमा में वाचित की जा रही है। कथा का आनंद आप आस्था चैनल पर दोपहर एक बजे से चार बजे तक प्राप्त कर सकते हैं। पर, पर किसी कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुनी है तो हम छोटे से वीडियो के माध्यम से आज की कथा की पूरी जानकारी और उपायों की जानकारी देने वाले हैं। कल मतलब तीन मार्च को बहुत बड़ी तिथि पड़ रही है। होली के पहले की रंग भरी एकादशी पड़ रही है। अमलिका का अमलिका एकादशी के पर्व है और इस दिन आप धन प्राप्ति के लिए या कर्जा मुक्ति के लिए गुरु जी का बताया हुआ विशेष उपाय कर सकते हैं। ये उपाय हम आपको वीडियो के माध्यम से करके भी दिखाएंगे। ये उपाय आपको किसी वीडियो के अंत में मिलेगा। इससे पहले आज की कथा में गुरु जी ने जो उपाय बताए हैं, जो पत्र बताए हैं, उपयोगी जानकारी दी है, सभी की जानकारी आपको इस छोटे से वीडियो से प्राप्त हो जाएगी। तो बढ़ते हैं आज की पहली जानकारी की ओर। गुरुजी ने बताया दो चीज़ें बहुत ही पुण्यप्रद होती हैं, किसी वृक्ष के आसपास क्यारा बना के पानी देना और दूसरा होता है घर में अगर तुलसी है उस छोटे से पौधे को बहुत तेज़ धूप में कोई कपड़े से ढक देना या कोई छाँव की जगह में रख देना बहुत पुण्य का काम है। ये दो चीज़ें आप अपने जीवन में उतारिए। बढ़ते हैं दूसरी जानकारी की ओर। बेलपत्र की पत्ती में अगर चक्र है और ऐसी बेलपत्र अगर हम शिवलिंग पर अर्पित कर देते हैं तो इसका हमें कोई फल प्राप्त नहीं होता। इस प्रकार की बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पित ना करें। इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जो डंठल है उसे तोड़कर ही बेलपत्र को शिवलिंग पर अर्पित करना है। बढ़ते हैं कथा की आज की तीसरी जानकारी की ओर। सारे विश्व में वो नारी तारीफ के काबिल है जो अपने घर में भगवान की बातें करती है। एक क्षण भी यदि आपने अपने घर में परिवार वालों से भगवान का जिक्र किया तो ऐसे परिवार में सुख शांति हमेशा देखने को मिलती है। और हर घर की नारी को चाहिए कि वो अपने बेटे या पति को शिव मंदिर में एक लोटा जल चढ़ाने को ज़रूर भेजे। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। कृष्णा बाई जी पत्र लेकर आई, मेरी तेरह महीने की बच्ची है, अचानक पेट दर्द किया और डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने आंत को उलझी हुई बता दिया, ऑपरेशन के लिए बोल दिया और हम बहुत घबरा गए कि कितनी छोटी बच्ची का पेट में चीरा लगवाकर आंतें बाहर निकलवाकर सुलझाने का कार्य कैसे करवा ले। वहीं पास में किसी कंपाउंडर ने सीहोर के रुद्राक्ष को मंगवाने को कहा। हम किसी को भेजकर सीहोर रुद्राक्ष बुलवा लिया। हमने रुद्राक्ष को जल में गलाकर जल शिवलिंग पर चढ़ाकर छोटा सा जल प्राप्त करके उसका आचमन उसे कराना शुरू किया और ऐसे निरंतर लगातार करते रहे। और ऑपरेशन की डेट आई तो डॉक्टर ने फिर से चेकअप किया तो उसकी आंतें सुलझ चुकी थी और अब वह पूरी तरह से स्वस्थ है। उसी का आभार व्यक्त करने के लिए पंडाल में हम आए हैं। बढ़ते हैं कथा की पांचवी जानकारी की ओर। जीवन में जब भी दुख आए तो किसी के सामने जाकर रोने की ज़रूरत नहीं है। कष्ट आने पर सीधे आपको एक लोटा जल लेकर शिवजी के मंदिर पहुंच जाना है और जल चढ़ा देना है।
जब दुनिया के सभी लोग कष्ट देने लगे तो विश्वास रखना है कि वो आएगा, तुम्हें कष्टों से ज़रूर दूर करेगा। बस अपना विश्वास प्रबल रखिए। बढ़ते हैं कथा की आज की जानकारी छठवीं जानकारी की ओर। उमा जी पत्र लेकर आई। मेरे बेटे को पथरी हो गई थी। सभी डॉक्टर ने सोनोग्राफी के अनुसार ऑपरेशन की बोल दी थी। मेरा बेटा कभी शिव मंदिर नहीं जाता था, जल भी नहीं चढ़ाता था, पर मेरा विश्वास अटूट था और मैं रोज़ शिवलिंग पर जल चढ़ाती थी और उसका जल और बेलपत्र उसे देती, पर वो बेलपत्र नहीं खाता। जब मेरा बेटा वो बेलपत्र भी नहीं खाता था तो मैंने उसे पीसकर देना शुरू किया। तीन दिन हुए थे कि उसकी पथरी यूरिन के जरिए निकल गई और उसका भी विश्वास दृढ़ हो गया और अब वो रोज़ शिव मंदिर जाता है। उसी का आभार व्यक्त करने के लिए कथा पांडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। एक बार व्यासपीठ ने कह के, कह से कहना चाहेगा, गुरुजी ने कहा, जो लोग रोज़ शिव मंदिर में जाकर बेलपत्र चढ़ाते हैं, जल चढ़ाते हैं, तो उनसे निवेदन है कि किसी लोभवश में ये सब मत करना, निस्वार्थ भाव से करें। महादेव स्वयं तुम्हें सभी सुख सुविधाओं से भरपूर कर देंगे। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। गीता गौर इंदौर से पत्र लेकर आई। मामा जी के दोनों बॉल खराब हो गए थे और किडनी ने भी काम करना बंद कर दिया था। मेरे मामा जी ने डॉक्टर मामा जी को डॉक्टर ने वेंटिलेटर पर रख दिया और कह दिया कि अब बचना मुश्किल है। मेरे पति ने कहा, तू शिव पुराण की कथा सुनती है, चल शिव मंदिर चलते हैं। फिर मैं उनके साथ शिव मंदिर गई। जल चढ़ाकर थोड़ा सा जल प्राप्त करके हॉस्पिटल आ गए हम लोग और डॉक्टर से वो जल हमने देने के लिए कहा तो डॉक्टर ने मना कर दिया। फिर हमने कहा अंतिम सांस चल रही है, ऐसा सोचकर गंगा जल समझकर दे दीजिए। फिर डॉक्टर ने कुछ बूंदें देने को कहा और दो बूंद ही उनके शरीर में गई थी कि उनके शरीर में हलचल शुरू हो गई और धीरे धीरे वो ठीक होने लगे और इनकी किडनी भी काम करना शुरू कर दिया है। अब वो पूरी तरीके से ठीक हो गए हैं। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पांडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर। अभिषेक परमार इंदौर से पत्र लेकर आए। बारहवीं कक्षा के बाद मैंने सोचा बिजनेस किया जाए, पर कुछ समय चलने के बाद ही वह बंद हो गया। मैं हर तरफ से हार गया। माँ ने शिवलिंग पर जल चढ़ाने को कहा। मैं माँ की पूरी श्रद्धा के साथ जल चढ़ाने लगा। रोज जल चढ़ाता और जो लोग मुझे धुतकार देते थे वो भी मेरे पास आने लगे और मेरा व्यापार दिनों दिन आगे बढ़ने लगा। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आया हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की दसवीं जानकारी की ओर। शिव तत्व का सबसे बड़ा लक्षण है मंदिर में ना जाओ, मंदिर में दिया ना लगाओ, जल भी ना चढ़ाओ, फूल भी ना चढ़ाओ और ना कुछ ना करो, पर किसी की दुख की घड़ी में उसके पास जाकर खड़े हो जाओगे, उसके चेहरे में प्रसन्नता हो जाएगी। इस प्रकार से किसी के चेहरे पर प्रसन्नता लाने से आपको मंदिर में पुष्प चढ़ाने से अधिक फल की प्राप्ति होती है। और शिव जी को प्रसन्न करने का सबसे बड़ा तत्व ये है कि आप किसी के चेहरे पर प्रसन्नता लाओगे तो महादेव जी की कृपा आपको प्राप्त होना निश्चित है। बढ़ते हैं आज की कथा की ग्यारहवीं जानकारी की ओर। एक व्यक्ति भजन करता है तो भगवान के लिए करता है और एक व्यक्ति दिखावे के लिए करता है, मतलब दो प्रकार के व्यक्ति होते हैं। अगर आप शिव मंदिर जा रहे हैं तो ये सोचकर मत जाना कि हमें कौन देख रहा है, बल्कि आपको ये सोचकर जाना है कि मंदिर में महादेव हमें देख रहे हैं और मैं महादेव को देख रही हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की बारहवीं जानकारी की ओर। शिव जी राम चौहान पत्र लेकर आए। गुरुजी, मेरी छोटी लड़की जिसके घर में तीन लड़कियों ने जन्म लिया, बच्चेदानी में उसकी एक ट्यूब फट गई थी, खराब हो गई थी। डॉक्टर ने उसे संतान सुख नहीं होगा ऐसा कह दिया था। उसकी आंखों में आंसू हमेशा बने रहते थे। एक पुत्र हो जाता तो अच्छा होता, ऐसा सोचती रहती थी। गुरुजी, पशुपतिनाथ व्रत का क्या वर्णन करूं। पड़ोसी के कहने पर पशुपतिनाथ व्रत किया और तीन ही व्रत पूरे हुए थे कि बेटी का गर्भ ठहर गया। उसे पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई है, पर बच्चे को डॉक्टर ने कमज़ोर बता दिया है और हाथ पांव से विकलांग बताया, फेफड़े भी काम नहीं कर रहे थे, ऐसा बताया था। ऐसा सुनते ही हमने कुबेश्वर धाम से रुद्राक्ष लेकर आ गए और बहुत प्रार्थना करने के बाद हमें रुद्राक्ष मिला और उस रुद्राक्ष को जल में गलाकर जल को बच्चे के शरीर में लगाना शुरू किया और हमारा बच्चा हाथ पांव से भी कार्य करने लगा, उसके फेफड़े भी कार्य करने लगे और पूरी तरह से वह स्वस्थ हो गया। उसी का आभार व्यक्त करने के लिए कथा पंडाल में आए हैं। इस कथा के अंत में गुरुजी ने जो भी उपाय बताए हैं उसको जानने के लिए मेरी अगली वीडियो ज़रूर देखें। यदि वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर टाइप कीजिएगा और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य करें। हर हर महादेव, जय शिव शंभू।